राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को दो कथा सुनाने जा रही हूँ। एकादशी व्रत कथा, षटतिला एकादशी व्रत कथा। प्राचीन काल में वाराणसी में एक गरीब अहीर रहता था। वह जंगल से लकड़ी काटकर बेचने को जाता था शहर में। जिस दिन उसकी लकड़ी न बिकती तो पूरा परिवार ही भूखा रह जाता था, क्योंकि उसका काम ही था लकड़ी काटना और शहर में ले जाकर के बेचना। एक दिन वह साहूकार के घर लकड़ी बेचने गया। साहूकार के यहाँ उसने देखा कि किसी उत्सव की तैयारी चल रही है। अहीर ने सेठ जी से डरते डरते पूछा, सेठ जी यह किस चीज की तैयारी हो रही है? सेठ जी ने बताया कि यह षटतिला एकादशी व्रत की तैयारी चल रही है। इस व्रत को करने से गरीबी, रोग, पाप, हत्या आदि भव बंधन से छुटकारा मिल जाता है तथा धन एवं पुत्र की प्राप्ति होती है। घर पहुंच करके उस अहीर ने भी अपनी स्त्री और बच्चों सहित इस षटतिला एकादशी व्रत को विधियान पूर्वक किया, जिसके फलस्वरूप वह कंगाल से धनवान हो गया। अब मैं दूसरी कथा आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ, जो कि भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर जी से बताया है। युधिष्ठिर जी ने पूछा, हे श्री कृष्ण, हे जगन्नाथ, हे आदिदेव, हे जगतपते, माघ मास के कृष्ण पक्ष में कौन सी एकादशी होती है, उसके लिए कैसी विधि है तथा उसका फल क्या है? महाप्राज्ञ, कृपा करके यह बातें बतलाइए। श्री भगवान बोले, नृप श्रेष्ठ सुनो, माघ मास के कृष्ण पक्ष की जो एकादशी है वह षटतिला के नाम से विख्यात है। वह सब पापों का नाश करने वाली है। अब तुम षटतिला की पापहारिणी कथा सुनो, जिसे मुनिश्रेष्ठ पुलस्त्य ने दालभ्य से कहा था। दालभ्य ने पूछा, ब्राह्मण, मृत्युलोक में आए हुए प्राणी प्रायः पाप कर्म को करते हैं और उन्हें नरक में जाना पड़ता है। नरक में न जाना पड़े इसके लिए कौन सा उपाय है, बताने की कृपा करें। पुलस्त्य ऋषि बोले, हे महाभाग, तुमने बहुत अच्छी बात पूछी है, बतलाता हूँ, सुनो। माघ मास आने पर मनुष्य को चाहिए कि वह नहा धो करके पवित्र हो, इंद्रियों को संयम में रखते हुए काम, क्रोध, अहंकार, लोभ और चुगली आदि बुराइयों को त्याग दे। देवाधिदेव भगवान का स्मरण करके जल से पैर धोकर भूमि पर पड़े हुए गोबर का संग्रह करे।
उसमें तिल और कपास छोड़कर 108 पिंडिकाएं बनाएं। फिर माघ मास में जब आद्रा या मूल नक्षत्र आए तब कृष्ण पक्ष की एकादशी करने के लिए नियम ग्रहण करे। भली भांति स्नान करके पवित्र हो शुद्ध भाव से देवाधिदेव श्री विष्णु भगवान की पूजा करें। कोई भूल हो जाने पर श्री कृष्ण का नाम उच्चारण करें। रात को जागरण और होम करें। चंदन, अरगजा, कपूर, नैवेद्य आदि सामग्री से शंख, चक्र और गदा धारण करने वाले देव देवेश्वर श्री हरि की पूजा करें। तत्पश्चात भगवान का स्मरण करके बारंबार श्री कृष्ण का नाम का उच्चारण करते हुए कुम्हड़े, कुम्हड़ा मतलब होता है कद्दू, नारियल अथवा बिजौरे के फल से भगवान को विधि पूर्वक पूजन कर अर्घ दें। अन्य सब सामग्रियों के अभाव में 100 सुपारियों के द्वारा भी पूजन और अर्घ दान किए जा सकते हैं। अर्घ का मंत्र इस प्रकार से है। कृष्ण कृष्ण कृपालु स्वत्वम गतीनाम गति भर्व संसारणाम अग्नानाम प्रसीद पुरुषोत्तम। नमस्ते पुंडरीकाक्ष नमस्ते विश्वभावन सुब्रह्मण्यम नमस्ते अस्तु महापुरुष पूर्वज। ग्रहणार्घ्य मया दत्तम लक्ष्म्या सह जगतपये। सच्चिदानंद स्वरूप श्री कृष्ण, आप बड़े दयालु हैं। हम आश्रयहीन जीवों के आप आश्रयदाता होइए। हे पुरुषोत्तम, हम संसार समुद्र में डूब रहे हैं, आप हम पर प्रसन्न होइए। हे कमलनयन, आपको नमस्कार है। विश्व भावन, आपको नमस्कार है। सुब्रमण्यम महापुरुष सबके पूर्वज, आपको नमस्कार है। जगत पते, आप लक्ष्मी जी के साथ मेरा दिया हुआ अर्घ स्वीकार करें। तत्पश्चात ब्राह्मण की पूजा करें, उसे जल का घड़ा दान करें, साथ ही छाता, जूता और वस्त्र भी दें। दान करते समय ऐसा कहें, इस दान के द्वारा भगवान श्री कृष्ण मुझ पर प्रसन्न हो। अपनी शक्ति के अनुसार श्रेष्ठ ब्राह्मण को काली गौ दान करें। द्विज श्रेष्ठ विद्वान पुरुष को चाहिए कि तिल से भरा हुआ पात्र भी दान करें। उन तिलों के बोने पर उनसे जितनी शाखाएं पैदा हो सकती हैं, उतने हजार वर्षों तक वह स्वर्ग लोक में प्रतिष्ठित होता है। तिल से स्नान करें, तिल का उपटन लगाएं, तिल से होम करें, तिल मिलाया हुआ जल पिएं, तिल का दान करें और तिल को भोजन के कामों में लें। इस प्रकार 6 कामों में तिल का उपयोग करने से यह एकादशी षटतिला एकादशी कहलाती है, जो सब पापों का नाश करने वाली है। तिल स्नाई तिलोद्वर्ती तिल होमी तिलोदकी तिलदाता च भोक्ता च षटतिला पाप नाशनी।
इस प्रकार से आप लोगों ने पवित्र पुण्यदायिनी और मनोवांछित फल को देने वाली इस एकादशी व्रत की कथा को सुना। भगवान विष्णु की जय हो, माता लक्ष्मी की जय हो, खाटू श्याम बाबा की जय हो, भगवान श्री कृष्ण की जय हो, भगवान शंकर की जय हो, सभी संतों की जय हो। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह एकादशी की व्रत कथा अच्छी लगी होगी। आज मैं आप लोगों को एक कथा सुनाने जा रही हूँ, तुलसी माता की कथा। सब कोई तुलसी माता को सींचते हैं, सब कोई तो सींच के चले जाते थे, लेकिन एक बुढ़िया माई आती और माता तुलसी को रोजाना सींचती और तुलसी माता से कहती, सत्य की दाता मैं बिरला सींचू तेरा, तू कर निस्तारा मेरा। तुलसी माता अड़ुआ दे लड़ुआ दे, पीताम्बरा की धोती दे, मीठा मीठा घास दे, बैकुंठ का वास दे, चटके की चाल दे, पटके की मौत दे, चंदन की काठ दे, झालर के झिनकार दे, साईं का राज दे, दाल भात का जमीन दे, ग्यारस का दिन दे, कृष्ण का कंधा दे। इतनी बात सुनकर माता तुलसी सूखने लगी। एक बार भगवान कृष्ण ने पूछा कि तुम्हारे पास तो इतनी औरतें आती हैं तुम्हें जिमाने, गातने, तुम्हें पूजने, और तुम सूखने कैसे लगी? तब तुलसी माता ने कहा कि एक बुढ़िया माई आती है जो रोजाना इतनी बात कहकर जाती है, मैं तो और सब कुछ दे दूंगी, पर आप भगवान कृष्ण के कंधा कहाँ से दूंगी? थोड़े दिन बाद वह बुढ़िया मर गई। सब उसको उठाने लगे, पर वह इतनी भारी हो गई कि उठे ही नहीं। सब कोई कहने लगे, पाप घाट की माला फेरती होगी जिससे इतनी भारी हो गई है। भगवान बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करके आए और सबसे पूछने लगे कि इतनी भीड़ क्यों हो रही है। सब लोग बोले कि एक बुढ़िया है जो कि मर गई है, पापनी थी, इसलिए किसी से नहीं उठती। तब भगवान बोले कि इसके कान में एक बात कहने दो तो यह उठ जाएगी। सबने कहा, तू भी मन की निकाल ले। भगवान ने जाकर उसके कान में कहा, बुढ़िया माई तू बिरला सींचे मेरा, मैं करूं निस्तारा तेरा। बुढ़िया माई अड़ुआ ले गड़ुआ ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा घास ले, बैकुंठ का बास ले, चटके की चाल ले, पटके की मौत ले, चंदन की काठ ले, झालर की झिनकार ले, साईं का राज ले, दाल भात का जमीन ले, कृष्ण का कंधा ले। इतना सुनते ही बुढ़िया माई हल्की हो गई। भगवान ने कंधे पर लेकर के उसको गए, उसकी मुक्ति हो गई। हे तुलसी माता, जैसे उसकी मुक्ति करी है ऐसी हमारी भी मुक्ति करियो। जैसे उसको कंधा दिया है भगवान कृष्ण ने, ऐसे ही सभी को कंधा दें। इस कथा को सुनने वाले को और सुनाने वाले को। जिस प्रकार से भगवान विष्णु ने कृपा करी, उसी प्रकार से कथा सुनने वाले पर और कथा सुनाने वाले पर सदा सर्वदा भगवान विष्णु की कृपा बनी रहे। माघ मास कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली यह एकादशी, जिसे कि षटतिला एकादशी के नाम से जाना जाता है, यह एकादशी दिन मंगलवार 6 फरवरी 2024 को है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि एकादशी व्रत महीने में दो बार धारण किया जाता है, एक शुक्ल पक्ष में, एक कृष्ण पक्ष में। हर व्रत का, हर एकादशी व्रत का एक अपना नाम होता है। माघ मास कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली यह एकादशी, जिसको कि षटतिला एकादशी के नाम से जाना जाता है, इस एकादशी का नाम है षटतिला एकादशी। माघ मास में तिल के प्रयोग करना, तिल का दान करना, तिल का हवन करना और तिल को भोजन में लेना, इन चारों ही कार्यों का पुराणों में बड़ा ही सुंदर वर्णन किया गया है। अभी सकट चौथ आया था, उसमें भी तिल की ही पूजा की गई और एकादशी जो कि व्रत आ रहा है एकादशी का, उसमें भी तिल का भोग लगाना, तिल से स्नान करना, तिल को, तिल मिश्रित जल को पीना का विधान है। तिल का विशेष महत्व बताया गया है। वैसे तो पूरे माघ मास में ही तिल का अत्यधिक महत्व बताया गया है। तिल का दान का विशेष महत्व बताया गया है। कहा जाता है कि जो कोई भी माघ महीने में तिल का दान करता है उसको कितना पुण्य फल की प्राप्ति होती है, उसके बारे में कहा जाता है कि एक तिल के वृक्ष लगाया जाए और उस वृक्ष की जितनी टहनी होती है, जितनी डालियां होती हैं, उसमें जितने तिल होते हैं, उतना ही पुण्य फल की प्राप्ति होती है तिल के दान करने से। इस पूरे माघ महीने में तिल के दान का विशेष महत्व बताया गया है। चलिए अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि यह एकादशी व्रत कब आरंभ होगा, तिथि का आरंभ कब है और समापन कब है। तिथि का आरंभ है दिन सोमवार को सायं पांच बजकर के चौबीस मिनट से एकादशी तिथि आरंभ होगा और समापन होगा मंगलवार की शाम चार बजकर के चौबीस मिनट पर। सात फरवरी को व्रत का पारणा है। पारणा का शुभ मुहूर्त है छह बजकर के अड़तीस मिनट प्रातः से आठ बजकर के तीस मिनट तक का बहुत ही शुभ समय है पारणा के लिए। आइए मैं आपको पूजा का विधान बताती हूँ। भगवान विष्णु की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए। यदि संभव हो सके तो आसपास कोई भी तीर्थ स्थान हो तो वहां जाकर स्नान करना चाहिए। वैसे तो पूरे माघ मास में ही तीर्थ में स्नान करना चाहिए, संभव हो तो एकादशी, अमावस या पूर्णिमा इन तिथि पर ही तीर्थ स्नान करें। यदि न कर पाए तो कोई बात नहीं है, अपने स्नान करने वाले जल में ही गंगा जल मिला करके स्नान कर लें। स्नान करने के बाद में भगवान सूर्य को अर्घ दें। अर्घ देने के बाद में अपने घर के मंदिर में आकर के सबसे पहले स्वयं को संकल्पित करें कि आज मैंने षटतिला एकादशी व्रत को धारण किया है और भगवान विष्णु मेरे ऊपर कृपा करें और मेरा यह व्रत निर्विघ्न रूप से पूर्ण हो। सबसे पहले एक चौकी लगाएं, चौकी पर भगवान विष्णु की प्रतिमा रखें और उस प्रतिमा की पूजा करें। फल, फूल, दीप जलाएं, धूपबत्ती दिखाएं, भोग लगाएं। भोग में तिल का अवश्य ही भोग लगाएं। इसके बाद में एकादशी व्रत कथा को पढ़ें अथवा सुनें, आरती करें। आरती करने के बाद में जो आपने भोग लगाया है उस भोग में तुलसी की पत्ती अवश्य ही डालें और वह भोग रूपी प्रसाद अपने पूरे घर में सभी को दें और स्वयं भी ग्रहण करें। कहा जाता है कि 8 साल की उम्र से लेकर के 80 वर्ष तक के उम्र के लोगों को यह व्रत धारण करना चाहिए। सारे फलहार को लेकर के भी इस व्रत को करें, पर व्रत एकादशी अवश्य ही करें। सारा दिन भगवान विष्णु के मंत्र का जाप करें। यदि मंत्रों के जाप करने का समय न हो तो मन ही मन सीताराम सीताराम इस मंत्र का जाप करें। किसी की बुराई न करें, किसी की बुराई न सुनें, किसी का अपमान न करें, किसी को अपशब्द न कहें। सारा दिन अपना मन ध्यान भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में लगाएं। इस प्रकार षटतिला एकादशी व्रत को आप धारण करें। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। कृपया मेरे वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।